नमस्ते, मैं Dr. S.K. Sharma आज आपके सामने हाजिर हूं बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा लेकर, जो है B.Tech. from Private Engineering College, it is good और Bad. इस मुद्दे पर हम बहुत ही विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। तो अगर आपने ट्वेल्थ किया है मैथमेटिक्स से और आप B.Tech करने की सोच रहे हैं Private Engineering College से, तो ये वीडियो पूरा आपको देखना चाहिए। इससे संबंधित आपके सारे डाउट आज क्लियर होने वाले हैं। अगर आप ऐसे बच्चों के माता-पिता हैं जिन्होंने ट्वेल्थ पास कर लिया है और B.Tech करना चाह रहे हैं, तो भी आपके लिए वीडियो बेहद उपयोगी है। तो चलिए इस मुद्दे की चर्चा करते हैं और बेहतरीन तरीके से इसको समझते हैं। ये सभी जानते हैं कि पहली चॉइस जो रहती है बच्चों की एडमिशन की B.Tech के लिए वो आईआईटी, एनआईटी या ट्रिपल IT होना चाहिए। भारत में 23 आईआईटी हैं, 31 एनआईटी हैं, 25 ट्रिपल IT हैं और इनमें मिलाकर के लगभग चौंतीस हज़ार सीट हैं। तो अगर आपने अच्छे से पढ़ाई की है ट्वेल्थ क्लास में, आप इन चौंतीस हज़ार में आ रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, इनमें एडमिशन लीजिए। सेकंड आपकी जो चॉइस है वो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी होनी चाहिए। स्टेट यूनिवर्सिटीज़ इसमें हैं 411, सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं 54, टोटल मिलाकर के ये लगभग पाँच सौ पैंसठ यूनिवर्सिटी, सॉरी चार सौ पैंसठ यूनिवर्सिटी हो जाती हैं। तो आप इनमें भी सर्च कर सकते हैं। सारी स्टेट यूनिवर्सिटी, सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ B.Tech नहीं कराती हैं। आपको पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पर जाकर के चेक करना पड़ेगा कि ये B.Tech ऑफर करता है कि नहीं। जैसे बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी भोपाल की है, वो B.Tech कराती है। राजीव गांधी प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय भोपाल है, वो भी B.Tech कराती है। जीवाजी यूनिवर्सिटी ग्वालियर की है, वो B.Tech कराती है। राजस्थान टेक्निकल यूनिवर्सिटी कोटा है, वो B.Tech कराती है, लेकिन सभी नहीं कराती हैं। तो आप एक बार यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाइए और चेक कर लीजिए कराती कि नहीं कराती है। तो सेकंड चॉइस आपकी होनी चाहिए गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी। थर्ड चॉइस आपकी होनी चाहिए गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज। जैसे आप देख सकते हैं एम आई टी एस ग्वालियर आपको नजर आ रहा है, ये बहुत ही प्रतिष्ठित इंजीनियरिंग कॉलेज है, या उज्जैन इंजीनियरिंग कॉलेज है, भीलवाड़ा का गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज है, ये आपकी तीसरी चॉइस होनी चाहिए। और लास्ट चॉइस है आपकी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़। अगर आपने ट्वेल्थ में अच्छी मेहनत नहीं की है, जे डबल ई में आपके अच्छे मार्क्स नहीं है, या जे डबल ई आपने क्वालिफाई नहीं कर पाया है, तो आपके पास विकल्प बचता है B.Tech करने का प्राइवेट यूनिवर्सिटी से या प्राइवेट कॉलेज से। तो हम देखने वाले हैं, चर्चा करने वाले हैं कि ये विकल्प कैसा है। BITS Pilani, BITS Pilani private university भले ही है, लेकिन इसकी जो धाक है वो बहुत ज़्यादा है। बहुत सारे बच्चे एनआईटी से पहले इसे प्रेफर करते हैं। ट्रिपल IT Hyderabad, ये भी बहुत प्रतिष्ठित यूनिवर्सिटी है। यहाँ पे अगर आपको एडमिशन मिलता है, ये भी प्राइवेट है, तो भी आप सौभाग्यशाली माने जाएंगे। आपको चूकना नहीं चाहिए, तुरंत एडमिशन लेना चाहिए, ये भले ही प्राइवेट यूनिवर्सिटी है। LNMIIT जयपुर को तो हमने पर्टिकुलरली खुद विजिट किया हुआ है। बहुत ही बेहतरीन कैंपस है, सुंदर कैंपस है, अच्छी लाइब्रेरी है, अच्छा प्रबंधन है, यहाँ योग्य प्रोफेसर की भरमार है। ज़्यादातर यहाँ के जो प्रोफेसर हैं वो विदेश से पढ़े हुए हैं या आईआईटी एनआईटी से पढ़े हुए प्रोफेसर हैं, सभी पीएचडी होल्डर हैं, कोई नॉन पीएचडी यहाँ पे टीचिंग नहीं कर सकता है। बहुत ही शानदार यूनिवर्सिटी लक्ष्मी निवास मित्तल के नाम से है। अगर आपको प्राइवेट में इसमें एडमिशन मिलता है तो ये आपके लिए सौभाग्य का मौका है, आपको नहीं चूकना चाहिए। जे डबल ई के मार्क्स के आधार पर ही इसमें एडमिशन होने वाला है, ट्वेल्थ बेसिस पे इसमें आपका एडमिशन नहीं हो पाएगा।
VIT Vellore, दक्षिण भारत में अपनी धाक जमाए हुए VIT Vellore, तो ये भी एक प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय है, यहाँ से आपको B.Tech करने का अवसर प्राप्त होता है, मत चूकिएगा। नॉर्थ इंडिया के काफ़ी सारे बच्चे यहाँ से पढ़ाई करते हैं। Amity यूनिवर्सिटी है, Amity यूनिवर्सिटी भारत की सबसे ज़्यादा ब्रांच रखने वाली यूनिवर्सिटी है। भारत में, विदेश में भी इसकी काफ़ी सारे ब्रांच हैं, चाइना में है, यूएस में है, लंदन में है। तो Amity यूनिवर्सिटी में इसकी फ़ी भी काफ़ी ज़्यादा है। तो अगर आपको नए Amity की बजाय पुराने Amity campus में अगर एडमिशन का मौका मिलता है, जैसे Amity Noida है या Amity Jaipur है, तो उनको प्राथमिकता आपको देनी चाहिए B.Tech के लिए। मणिपाल यूनिवर्सिटी जयपुर में है, कर्नाटका में है, सिक्किम मणिपाल है, तीनों कैंपस अच्छे हैं, तो आप यहाँ से भी B.Tech कर सकते हैं। थापर यूनिवर्सिटी पटियाला की काफ़ी बेहतरीन है ये यूनिवर्सिटी और इसका भी काफ़ी अच्छा नाम है, तो प्राइवेट भले ही है, लेकिन अगर इस तरह की यूनिवर्सिटी में आपको मौका मिल रहा है तो कोई बुराई नहीं है B.Tech करने का। या private engineering college, private university जो अच्छी हैं उनके बाद कुछ लोग और भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी हैं, जैसे निरमा है, निरमा यूनिवर्सिटी भी अच्छी है, या ओपी जिंदल, ओपी जिंदल तो बहुत बेहतरीन है, बेनेट यूनिवर्सिटी है, वहाँ से आप कर सकते हैं, शिव नादर यूनिवर्सिटी से आप कर सकते हैं। इस तरह की यूनिवर्सिटीज़ हैं। ग्राफिक एरा है, Sage University है इंदौर में, और बहुत सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ की भरमार हो गई अब तो। Private Engineering College अब आपके पास अंतिम विकल्प बचता है। आप देख सकते हैं, आपको एक फ़ोटो दिख रहा है आनंद इंजीनियरिंग कॉलेज का है, ये जयपुर का आनंद इंजीनियरिंग कॉलेज नज़र आ रहा है यहाँ पे। तो अगर आप Private Engineering College का चयन करने जा रहे हैं तो उसका एक क्राइटेरिया होनी चाहिए, किस क्राइटेरिया के आधार पर आप कॉलेज का चयन करेंगे। Private Engineering College में इतनी वैरायटी है, इतनी वैरायटी है कि यहाँ पे आप एक जनरल बात नहीं कर सकते कि सब खराब हैं या सब अच्छे हैं, कुछ बहुत अच्छे हैं, कुछ बहुत ख़राब हैं, ये है। तो सबसे पहली बात यह है कि जो बच्चे जानना चाहते हैं, ज़्यादातर Private Engineering College में आपका जो एडमिशन है वो जे डबल ई के मार्क्स के आधार पर ही होता है। अगर आपके जे डबल ई के मार्क्स हैं तो आपको पहला प्रेफरेंस मिलेगा, दूसरा प्रेफरेंस आपके ट्वेल्थ की परसेंटेज के आधार पर होगा। पीसीएम में जो आपकी परसेंटेज है उसके आधार पर आपका एडमिशन होगा। और पीसीएम की परसेंटेज का भी क्राइटेरिया है, कोई भी परसेंट वाला बच्चा एडमिशन नहीं ले सकता है। अलग अलग स्टेट में अलग अलग है, कहीं पे पचास परसेंट मिनिमम है, कहीं पे पैंतालीस परसेंट मिनिमम है। जैसे Amity यूनिवर्सिटी है वो पीसीएम में साठ परसेंट से कम पे आपको एडमिशन नहीं देने वाला है। एमपी में जनरल कैटेगरी में आप पैंतालीस से कम पे हैं तो आपको एडमिशन नहीं मिलने वाला है। तो अलग अलग नियम है वहाँ पे, ट्वेल्थ के परसेंट की बात कर रहे हैं हम। तो जे डबल ई आपके मार्क्स हैं, अगर आपने क्वालिफाई किया हुआ है तो वो सबसे अच्छी बात है। तो क्या क्राइटेरिया होनी चाहिए Private Engineering College का, जरा समझते हैं। पहला है एन बी और नैक एक्रेडिटेशन। आप जहाँ एडमिशन लेने जा रहे हैं कंप्यूटर साइंस में या मैकेनिकल में या इलेक्ट्रिकल में, बच्चे पूछते हैं कि कौन सी ब्रांच अच्छी है, तो सबसे अच्छी ब्रांच है आपकी इस समय कंप्यूटर है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग है एंड इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है। ये बेहतरीन ब्रांच है जिनमें आपको एडमिशन लेना चाहिए। सिविल इंजीनियरिंग भी अच्छी ब्रांच है। तो जो आपका कॉलेज है उसकी वो branch, particular branch N B accreditation है कि नहीं, या यूनिवर्सिटी में नैक एक्रेडिटेशन है कि नहीं, ये जरूर चेक कीजिएगा आप। अगर एक्रेडिटेशन है तो वो अच्छा कॉलेज होगा, अच्छी यूनिवर्सिटी होगी। N I R F ranking कैसी है, ये आपको रिसर्च के माहौल के बारे में बताती है, वहाँ पे जो प्रैक्टिकल वर्क कितना हो रहा है उसके माहौल के बारे में बताती है। ये शिक्षा मंत्रालय के द्वारा एक फ्रेमवर्क है रिसर्च का। अगर बहुत सारे कॉलेज ऐसे हैं जो इसमें लिस्टेड ही नहीं है, जो लिस्टेड नहीं है उनमें तो आपको एडमिशन नहीं लेना चाहिए।
अगला है फैकल्टी प्रोफाइल, कैसी फैकल्टी है उनके पास, फैकल्टी अच्छी है कि नहीं, एम टेक फैकल्टी कितनी है, पीएचडी फैकल्टी कितनी है। बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज B.Tech वालों से भी पढ़वाते हैं, तो जो B.Tech वालों से पढ़वा रहे हैं वो अच्छी बात नहीं है। तो आप एक बार जाइए, कॉलेज को विजिट कीजिए, फैकल्टी से मुलाकात कीजिए, सिर्फ वेबसाइट के भरोसे मत रहिए। वेबसाइट पे कई बार बहुत सारे कॉलेज फेक डाटा भी देते हैं, ऐसे लोगों का नाम भी शामिल कर लेते हैं जो उनके यहाँ कार्य नहीं कर रहे हैं। तो फैकल्टी अगर अच्छी होगी तभी तो आपको अच्छे से ट्रेन कर पाएगी। अगर प्रोफेसर अच्छे नहीं है, गुरु अच्छे नहीं है, तो चेला कहाँ से अच्छे हो जाएंगे। तो फैकल्टी प्रोफाइल अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। अगला है लैब फैसिलिटीज़। प्राइवेट कॉलेजों के पास, बहुत सारे कॉलेजों के पास अच्छी लैब नहीं है, अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है लैब का। तो एक बार लैब को विजिट कीजिए, वहाँ कंप्यूटर कैसे हैं, कौन सी जनरेशन है कंप्यूटर की, कौन से सॉफ्टवेयर हैं, कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ये आपको देखना पड़ेगा, कौन सा प्रोसेसर है, किस तरह की लैब्स हैं और लैब उनकी कैसी हैं। लैब फैसिलिटीज को आपको विजिट करना चाहिए। अच्छी लैब होंगी क्योंकि ये प्रैक्टिकल डिग्री है, इसमें आपको एक्सपेरिमेंटल वर्क अच्छा आना चाहिए। अगर आप प्रैक्टिकल में अच्छे नहीं हैं तो आप स्किल्ड इंजीनियर नहीं बनेंगे, आप बेरोजगार की लाइन में खड़े हो जाएंगे। अगला पॉइंट है प्लेसमेंट सेल कैसी है। प्लेसमेंट सेल को हेड कौन कर रहा है, जो हेड कर रहा है उसकी क्वालिफिकेशन क्या है और उसका कितना अनुभव है, किस तरह की कंपनीज वहाँ आती हैं, कितने बच्चों का प्लेसमेंट हुआ, एवरेज पैकेज कितना गया, सबसे कम पैकेज कितना गया, कितने परसेंट बच्चों का प्लेसमेंट होता है, ये आपको जानकारी जाके जरूर लेना चाहिए वहाँ पर कॉलेज के अंदर। रेपुटेशन, कॉलेज की रेपुटेशन कैसी है ये जनरली पता रहता है लोगों को, उसके आसपास इंजीनियरिंग कॉलेज रहते हैं और पूछताछ से पता चल जाता है कि रेपुटेशन किस तरह की है। अच्छे रेपुटेशन वाले कॉलेज में ही आपको एडमिशन लेना चाहिए। फिर एलुमनाई, वहाँ का एलुमनाई जो है वो कहाँ कहाँ काम कर रहा है, वो लिंक्डइन पे जाके चेक कर सकते हैं आप, फेसबुक पे भी चेक कर सकते हैं। और आप जो उनका एलुमनाई सेल रहता है हर कॉलेज का एक जगह करके, तो उस एलुमनाई सेल में जाके मिल सकते हैं। तो उससे आपको पता चल जाएगा कि एलुमनाई इसका कैसा है। अगर एलुमनाई सक्सेसफुल है तो एक आइडिया लग जाता है कि कॉलेज के बच्चे जो है कितनी ऊंचाई तक पहुंच पा रहे हैं। हालांकि ऐसा नहीं कह सकते आप कि प्राइवेट कॉलेज से जो पढ़ा हुआ है वो ज़िंदगी में असफल होने वाला है। बहुत से बच्चे प्राइवेट कॉलेज से पढ़े हुए हैं, ज़िंदगी में बहुत कामयाब रहे हैं, क्योंकि अल्टीमेटली आप प्राइवेट में पहुंच गए, लेकिन आपने वहाँ मेहनत की, परिश्रम किया, अच्छे से कोडिंग वोडिंग सीखा, अच्छा माहौल आपको मिला, आपने माहौल बनाया। अच्छा माहौल तो नहीं मिलता आपको क्योंकि वहाँ उतने अच्छे बच्चे नहीं आने वाले जितने आई I T N I T में आने वाले हैं, तो माहौल का बहुत बड़ा फर्क पड़ने वाला है। तो आपका परिश्रम निर्धारित करेगा कि आप एवरेज प्राइवेट कॉलेज से पढ़ के भी ज़िंदगी में कामयाब तो हो सकते हैं, ऐसा है, लेकिन सब हो जाएंगे ज़रूरी नहीं है। ईयर ऑफ एस्टैब्लिशमेंट, इस कॉलेज को कब स्थापित किया गया था। दो तीन साल पुराना कॉलेज है तो आप उसको थोड़ा सा परहेज़ करें, कम से कम दस साल पुराना होना चाहिए कॉलेज। दस साल पुराना है तो वहाँ सिस्टम विकसित हो जाता है। अगला है रिव्यूज़, आप एक बार ऑनलाइन रिव्यू चेक कर लीजिए, बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, लेकिन रिव्यू एक अच्छा तरीका नहीं है कॉलेज को जज करने का, क्योंकि रिव्यूज़ तो है जो है फेक रहते हैं, या ऐसे बच्चे जो असंतुष्ट हैं वो अच्छे रिव्यू नहीं देते हैं कॉलेज के, और असंतुष्ट ऐसे भी हो सकते हैं जिनके खिलाफ कॉलेज ने इनडिसिप्लिन के कारण कार्रवाई की हो, या उन्होंने अच्छे से मेहनत ना की हो, उन्हें ख़राब प्रैक्टिकल मार्क्स मिले हों, तो वो ख़राब रिव्यूज़ दे देते हैं।
तो फिर भी एक बार चेक कर लेना चाहिए रिव्यूज़ को। अगला है हॉस्टल फैसिलिटी। जो अच्छे कॉलेज है उनके पास अच्छे हॉस्टल ज़रूर होते हैं, तो हॉस्टल में जाके देखिए कैसा एकोमोडेशन है, बाथरूम किस तरह के हैं, रहन सहन कैसा है हॉस्टल में, मेस में खाना पीना कैसा मिलता है, इसकी एक बार साफ़ सफाई कैसी है, ये बहुत ज़रूर चेक करना चाहिए आपको। अगला लाइब्रेरी, ये बड़ा अहम बिंदु होता है। लाइब्रेरी के अंदर रीडिंग रूम है, कितने लाइब्रेरी में जो लोग हैं, कैसी क्वालिफिकेशन है उनकी, लाइब्रेरी में नई किताबें हैं कि नहीं, नए जर्नल्स हैं कि नहीं, वहाँ नई मैगजीन्स आती हैं कि नहीं आती हैं, और जो आपके न्यूज़पेपर हैं वो डेली आते हैं कि नहीं आते हैं, रीडिंग रूम में किस तरह के कंप्यूटर हैं, किस तरह के सॉफ्टवेयर हैं। लाइब्रेरी में आपको काफ़ी पढ़ना है चार साल तक, तो अच्छी लाइब्रेरी जो है ये कॉलेज की शान होती है। तो जिस कॉलेज में अच्छी लाइब्रेरी हो उसे आपको चुनना चाहिए। अगला इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर में साफ़ सफाई कैसी है, लॉन कैसे हैं, वहाँ के वहाँ की बिल्डिंग्स का रख रखाव कैसा है, या वहाँ स्पोर्ट की फैसिलिटी कैसी है, ग्राउंड कैसे हैं, बास्केटबॉल का कोर्ट कैसा है, वॉलीबॉल का कोर्ट कैसा है, बैडमिंटन का कोर्ट है कि नहीं है, कबड्डी वगैरह या खो खो वगैरह जो भी गेम्स हैं, क्रिकेट की पिच ग्राउंड किस तरह के हैं। जो प्रबंधन, जो मैनेजमेंट अपने कॉलेज को अच्छे से मैनेज नहीं कर सकता है इंफ्रास्ट्रक्चर को, वो बच्चों को भी अच्छे से मैनेज नहीं कर पाएगा। तो कॉलेज विजिट से क्लियर हो जाता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर किस तरह का है। ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी, अगर आप शहर से दूर रहते हैं, हॉस्टल से दूर मतलब रहते हैं, आप कॉलेज कैंपस के अंदर नहीं रहते, तो आपको अच्छा ट्रांसपोर्टेशन होना ज़रूरी है। तो एक बार चेक कर लीजिए बसें अवेलेबल हैं कि नहीं, खटारा बसें हैं, एसी बसें हैं, कि बसों से पानी तो नहीं बरसात में टपकता है, और वहाँ ड्राइवर जो है वर्दी में रहते हैं कि नहीं रहते हैं, उससे आपको आइडिया लग जाता है कि ये जो है कॉलेज का क्या स्थिति रहेगी। काफ़ी सारे कॉलेज में ये देखा जाता है कि वो एक अनट्रेंड ड्राइवर्स को रख लेते हैं और अनट्रेंड ड्राइवर्स जो है कई बार अच्छे परिणाम नहीं देते हैं। तो वो सारी चीज़ों को आपको बारीकी से एक बार देखना चाहिए। अगला फ़ी, ये भी काफ़ी अहम है। आप सारी चीज़ें चाहते तो हैं, सारी सुविधा चाहते तो हैं, लेकिन बड़ी जो प्राइवेट यूनिवर्सिटी है उनकी फ़ी भी काफ़ी ज़्यादा है, और हर बच्चा जो भारत का है उसके माता पिता की जेब अलाउ करती है कि नहीं करती है ज़्यादा फीस देने के लिए, तो फीस भी आपको देख लेना चाहिए। कई बार आपको फ़ीस की वजह से कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है, लेकिन फिर भी हम आप ये कहेंगे कि आप अच्छे कॉलेज से पढ़ेंगे तो आपको ज़िंदगी में फ़ायदा रहेगा। तो कोशिश कीजिए फ़ी में अगर थोड़ा बहुत कंप्रोमाइज़ आपको करना पड़ रहा है, ज़्यादा देनी पड़ रही है और बेहतर कॉलेज मिल रहा है, तो बेहतर कॉलेज का चुनाव कीजिए। बहुत सारे अच्छे जो कॉलेज हैं वो स्कॉलरशिप देते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि चुलबुल पांडे की जो मार्कशीट है आपको नज़र आ रही है, इसमें बयासी परसेंट के मार्क्स हैं। इस तरह के आपकी मार्कशीट के आधार पर आपके जो ट्वेल्थ के परसेंटेज हैं उनके आधार पर आपको फीस में नब्बे परसेंट की छूट, अस्सी परसेंट की छूट, पचास परसेंट की छूट मिल जाती है। तो जो अच्छी यूनिवर्सिटीज हैं वो चाहते हैं कि अच्छे स्टूडेंट, इंटेलिजेंट बच्चे जो है, मेधावी छात्र छात्राएँ उनके साथ जुड़ें, इसलिए उनके खुद के स्कॉलरशिप प्रोग्राम होते हैं। तो आप एक बार स्कॉलरशिप प्रोग्राम के बारे में भी जानकारी लें। जिस कॉलेज के पास नहीं है तो कुछ न कुछ तो दिक्कत हो सकती है वहाँ पर। लोकेशन कैसा है उसका, अर्बन लोकेशन है या रूरल लोकेशन है, किस तरह के एरिया में स्थित है, कितना दूर है आपके घर से, आपको ऐसा तो नहीं है यात्रा में ही दो दो घंटे आपके बर्बाद हो जाएंगे। तो ये सारी चीज़ों पे भी आपको एक बार गौर कर लेना चाहिए एडमिशन लेने से पहले। अगर नज़दीक आपको थोड़ा बेहतरीन कॉलेज मिल रहा है जहाँ आपका टाइम बर्बाद ना हो तो वो ज़्यादा अच्छा विकल्प है।
रेपुटेशन ऑफ मैनेजमेंट, मैनेजमेंट की रेपुटेशन भी मायने रखती है। जो मैनेजमेंट है संस्था का, वो काफ़ी ऐसे कॉलेज हैं जिनके जो मैनेजमेंट हैं वो खुद डॉक्टरेट हैं, पीएचडी हैं, पढ़े लिखे हैं या अच्छे पदों से रिटायर्ड ऑफिसर हैं। आ, आप जो है आप देख सकते हैं बहुत सारे कर्नल वगैरह हैं, आर्मी के रिटायर्ड ऑफिसर्स, उनके कॉलेज भी हो सकते हैं। तो आपको देख लेना चाहिए कि मैनेजमेंट की रेपुटेशन कैसी है। अगर मैनेजमेंट की रेपुटेशन अच्छी नहीं है तो निश्चित तौर पे वो कॉलेज को अच्छे से नहीं चला पाएंगे। किस तरह के किन किन लोगों का कॉलेज है ये, ये लास्ट अहम बिंदु है, कई बार हम इस चीज़ पे ध्यान ही नहीं देते हैं। तो आपको एक बार मैनेजमेंट से, कॉलेज के मैनेजमेंट से, कॉलेज के मालिक से भी मुलाकात करनी चाहिए ताकि आपको नज़रिया स्पष्ट हो जाए कि उनका विजन क्या है। कॉलेज के मैनेजमेंट का विजन ही कॉलेज को आगे ले जाता है, संस्था को आगे ले जाता है। ये सबसे अहम मुद्दा होता है जो ज़्यादातर बच्चे एडमिशन लेते समय ध्यान ही नहीं देते हैं इस पर। Thanks for watching this video. If you have any doubt, please mention your doubt in the comment section. Don't forget to subscribe my channel, press bell icon for the notifications and Jai Hind, Jai Bharat.